गरंत राज श्रिमत भागवतम स्कंथ संख्या एक अध्याई संख्या पंद्रा श्लोक संख्या अर्थिस श्रिमत भागवतम कैंटो वन चैप्टर फिफ्टिन टेक्स तर्टी एट श्लोक पड़ता हूं ध्यानपूरवक सुनिये गाई श्राट पात्रम विनियनम आत्मनह सुसमम गुनः तोय निव्या पतिम्भू में अभिशेक इंचित गजाओ है श्राट पात्रम विनियम आत्मनह सुसमम गुनः तोय निव्या पतिम्भू में अभिशेक इंचित गजाओ है श्रदार्च पड़ता हूं स्वराट समराट पात्रम पुत्र के लड़के को विनियनम भली भाती प्रक्षिक्षित आत्मनह अपना सुसमम सभी प्रकार से समान गुनह गुनों से तोय निव्या समुद्रों से घिरा हुआ पतिम्भू स्वामी को भूमह भूमी के अभ्याशिंचित सिंगासन पर बिठाया गजा होے हस्तनापूर की राईधानी में पन्वात परतां शिरिप पभूปाद द्वारा जो समुद्र के द्वारा घिरी सारी भूमी के स्वामी तता समराट के रूप में परशिक्षित था और उन्ही के समान योग्य था तात्परे बढ़ता हूँ ज्यानपूर्वक सुनिये समुद्रों से घिरी हुई सारी भूमी हिस्तनापूर राजा के अधीन थी महराय उदिष्टर ने अपने पौत्र महराय परिक्षित को जो उनी के समान योग्य था नागरिक के प्रती राजा के करतव को ध्यान में रख्यर राज प्रशासन में प्रक्षिक्षित किया इस तरह महाराई उधिश्टर के भगवधाम जाने से पूर प्रक्षित उनके स्थान पर सिंगासना रूर हो चुके थे यहां पर महराजा परिक्षित के प्रसंग में विन्य नम शब्द प्रिक्तुवा है जो त्यंत महत्वपून है महराजा परिक्षित के समय तक हस्तनापूर का राजा संसार का समराट को माना जाता था इसका कारण यही था कि समराड के अच्छे शासन के कारण संसार में लोग सुखी थे नागरिकों के सुख का कारण प्रयाप्त प्राकर्तिक उपच थी यथा अन, फल, दुग्द, औश्दिया, रत्न, खड़िज और जंजा की आवश्यक वस्तुएं वे शारिरिक व्यादियों, मन की चिंताओं तथा प्राकर्तिक उत्पातों से मुक्त थे चोकि सभी लोग सभी तरह से सुखी थे अतायब कहीं कोई असंतोश ना था यद्दिपी राजनातिक कारणों तथा शेष्टा परदर्शन के लिए राजाओं में कभी-कभी युद्ध हुआ करते थे परते व्यक्ति जीवन का सर्वोक्ष लक्ष प्राद करने के लिए प्रक्षिक्षित किया जाता था अतायब लोग छोटी-छोटी बातों से लेकर जगरते ना थे किन्तु धीरे-धीरे कलिव का प्रभाव राजा और प्रजा दोनों के सद्गुणों में प्रविष्ट हो गया किन्तु शासक तथा शासित के मद्द विश्मता के इस युग में भी अध्यात्मिक विकास और इश्वर चेतना संभव है यही विशेश अधिकार है श्री गुर्वे नमां श्री चैतन्यमनों भीष्टम स्थापितम येन भुतले स्वयं मुझ्व रूपगनामयं क्रदार्दाति स्वपधान्तिकंद वंद्रेहं श्री गुरू सिरी उतपद गमलं। करिशन कर्मासिंदो दीन बंधो जगत्पते गोपीका गांत राधा कांत नमस्तते तप्तकांशन गारांगी राधे व्रिंदाव नेश्वरी व्रिश्भानोशुते देवी प्रणगावी मुर्यडी करने सिर्च गष्ण उन्यौ करते संग की नाशागर श्रुम थी क्रिफा क्रिफिक ग민ंद जो Genesis घची जों श्रुबा करने स躯े तिनाशनल से में सुंसे अकोषi करते स्वेविवक्त प्रेंद व। नामस्ते सरस्वते देवे गौरवानी प्रचारिने दिर्विशेषा शुन्यवादी पाश्चात देशतारिने I'll back apology, pardon from everyone, that I'm not well today, so maybe there'll be a little disturbance in between. No problem, शाजी. पौत्र को सिंगासन आरूर किया, जो समुद्र के द्वारा घिरी भूमी के स्वामी तता समराट के रूमे प्रक्षिक्षित था, और उनी के समान, सुरी आवास नहीं आरी किया, सुरी, तत्पश्चात उन्होंने हस्तनापुर की राइधानी में अपने पौत्र को सिंगासन रूर किया, जो समुद्र द्वारा घिरी सारी भूमी के स्वामी तता समराट के रूम में प्रक्षिक्षित था, और उनी के समान योग्य था, तेके, दो बात समझ में आ रही यहां पे, एक, समुद्र के द्वारा घिरी सारी भूमी के स्वामी, और दूसरी बात, समराट के रूप में प्रक्षिक्षित और योगिता और इस बात को ताथ पर इसमें समझने के आशक्ता है कि पिशले वाले शोक में इमने पढ़ा कि महराजा इस्टर कल्यूक के प्रभाब को समझ गए जिसकी विशेष्टा बढ़ता लालच असत त्वाशन धोगा देना सारी राजधानी राज्य घर तता समस्त वेक्तियों में हिंसा का आधिक है अताब उन्हें घर चोड़ने के तियारी की ततनकूल वस्त धारन किये राजा को अपने एक जिसे कहते हैं कि अपने स्थान पर दूसरे को जो है सिंहास नारूर करना अपना स्थान त्यागना है और दूसरे को वहाँ पर लाना है तो उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है परिशिक्षन ट्रेनिंग उसको राज्य को चलाना है राज्य को चलाने की ट्रेनिंग उसके पास होनी चाहिए और महलाजा परिक्षित को ट्रेंड किया गया था अगर हम आज के संदर में देखें इलेक्षन जीतना ही कॉलिटी है वह उसके बाद मुझे अपना आप प्राइम मिनिस्टर बना दो मुझे आप जो है चीफ मिनिस्टर नहीं बने किसी स्टेट के कहीं मुनिस्पर कार्परेशन में भी गाम नहीं किया पर प्रशिक्षन के बिना यूँगां डूरीच लेवल कि जहां पर आपको देश चलाना है यहां तो संसार चलाना है अभी हम लोग जो है देखते हैं लीडर जो है कंट्री चलाता है को लीडर स्टेट चलाता है को लीडर जो है कॉर्परेशन चलाता है परन्तु यहां पर लीडर जो है लीडर मिस्वाराजा परिक्षेद उनको क्या चलाना है संसार पूर्ण संसार के स्वामी नमबर एक नमबर दो उस संसार को चलाने की योगता ये दो चीजें उनके पास होनी चाहें सवाल है कि समुद्र द्वारा घिरी भूमी अभी आज भी हम देखेंगे जो सिक्स कॉंटिनेंट्स की बात होती है उनकी चारों तरब समुद्र Hernail तो हमको यहाँ पर लेकर चला है कि हस्तनापूर के राजया तब राइधानी तिल्ली किलगता बंबई मदरास नहीं ति तब राइधानी थी हस्तनापूर सारे संसार का कंट्रोल हस्तनापूर से होता था का आज हस्तना जो है समय पागर एक कस्वा बन गया है यह चोटा टाउन बन गया है बर उस जमाने में हस्तरापुर जो है बेरी वेल डेवलप्ट नमबर एक और वहाँ पे राजा के सारे परिकर मंत्री योगता के अनुसार सब को स्थान मिला हुआ था और राजा वहाँ से बैठ के राज्य करता था अब किस चीज की होनी है ठेनिंग किसी का ओडियो हून है समबडी ओडियो इस ओन प्रभुजी एक बार सब को म्यूट कर दीजे सब को म्यूट कर दीजे मान म्यूट कर लूँगा किसी का आउडियो ओन है नागरिक के प्रती राजा के कर्तब को ध्यान में रखकर नागरिक के प्रती राजा के कर्तब को ध्यान में रखकर राज प्रशासन में परिक्षित किया संसार कैसे चलाना है उसकी ट्रेनिं की दी है राजा परिक्षित को और युलिश्टर महराज के रहे हैं कि जब मैं राजा छोड़ने वाला हूँ तो अपने पौत्र को राज़ दूँगा बीच में पुत्र है नहीं कोई सब समात हो चुके है युद में तो अपने पौत्र को राज़ दूँगा और मेरा पौत्र जो है उसको पहले ट्रेन करना आवश्यक है आज हम लोग जो है बहुत कारे करते हैं पर हम लोग ट्रेन नहीं होते हैं उसके अंदर ट्रेनिंग नहीं होती है पर कारे करने बैठ जाते हैं फिर फेल होते हैं फिर फेलियर से ट्रेनिंग प्राप्त करते हैं पर यहां पर जो है फेलियर से ट्रेनिंग प्राप्त नहीं हो यहां ट्रेनिंग प्राप्त हो रही है बकाइदा उसको जो है बच्पन से लेके बड़े होने तक लगातार ट्रेनिंग दी जा रही है लगातार समझाया जा रहा है कैसे राज्य चलाना है कैसे संसार का राज्य चलाना है कैसे प्रजा की रक्षा करनी है कैसे गोधन की रक्ष हो गए हैं अब उन्होंने राजा परिकृत को जो हे अपने स्थान पर बिठा दिया है सिंगासर वे अरूण कर दिया है आप यहां पर प्रुबपार लिखते हैं कि महाराजा परिकृत के समय तक हस्तना पूर का राजा संसार का समराट क्यों माना जाता था इसका कारण था कि समराट के अच्छे शासन के कारण संसार के लोग सुखी थे सुखी थे means everybody has to be happy आनंद की स्थिति होनी चाहिए सुख और सुख कम मिलता है अगर हम आज के समस्या में देखें आज के संदर्म में देखें तो सुख की प्राप्ति कब होती है सुख की प्राप्ति होती है जब परसितियां जब हालात जब सरक्मस्टांसिस जब सिचुईशन आपके मन और शरीर के अनुकूल हो आपके राजा का ट्रेंड होना जरूरी है ताकि वो प्रजा को सुख किस्तिती प्रदान कर सके उसको मालूम है कि प्रजा को प्रसंद कैसे करना है उनकी क्या जरूरियात है उननेसेसरी डिजायर्स फुल्फिल नहीं करनी है जो नेसेसरी डिजायर्स हैं जो नेसेसिटीज हैं उनको प्रवाइड करना है। और प्रजा के सुख का सबसे बड़ा तरीका क्या है। टिक डिजायर से बुक्त हो जाएगा और सुख की प्राप्ति होगी ना लोब रहेगा ना ख्रोध रहेगा ना ख्रोध रहेगा मतलब अगर आगर आपको अच्छा राजा बनना है तो आपको प्रजा के सुख का ध्यान करना है वो प्रजा का सुख कब है जब उनके मन उनके अनुकूल बाते हों तर आज के संदर्व में देखें कि प्रजा का सुब किसमे है काम ना करना पड़े सब कुछ मिलता चला जाए मेरे पास तेजोरियां भरी रहे अरे भाई खाएगा तो दोई रोटी पहनेगा तो चारी कपड़े इतना कुछ क्या करेगा लेके नहीं मेरे यहां पर जो है उस सबाने के अंदर हस्टना पूर्गा राजा संसार का समराट क्यों माना जाता था इसका कारण था कि समराट के अच्छे शासन के कारण संसार के लोग सुखी थे हरे को उसका जो रिक्वाइट गोल है वो अविलिबल हो रहा है जो उसका गोल समझा दिया गया है कि यूर गोल इस वान भगवन धाम जाना उसके लिए प्रैक्टिस करने है उसके लिए ट्राइ करना है बट आगे प्रूपाजी बहुत अच्छी बात लिखते हैं नागरिकों के सुक का दारर प्राकरतिक उपच्छती है जथा अन फल दुग्द और रोष्णिया रत्र खनिच रता जनता की आवश्यक वस्तुएं आपकी जो आवश्यक वस्तुएं हैं उसमें अन भी आता है दूद भी आता है और रत्र भी आते हैं खनिच बदार जिस्से क की बहुत सारी चीज़ें बनती हैं और जनता की आवश्यक वस्तुएं जो अटमोस्ट निसेसरी हैं आपके लिए जो आपके लिए बहुत जरूरी है वो आपको चाहिए नाव वे शारीरिक व्याधियों मन की चिंताओं और प्राकरतिक उत्पातों से मुक्त थे अब जब स सुसाइटी जो है, वो धर्म के मार्क में चल लेए धर्म नहीं रहा है, तो सुसाइटी के अंदर एक शांती हैं, एवरिबडी दूसरे व्यक्ती की रिस्पेक्ट कर रहा है, उसको आधरमान संबान दे रहा है, हम से कई भर प्रश्ण करते हैं कि भई आप जो है बच्चा ह होता है उसको भी हमान देते हो बड़े को जेते हो अब हरते हैं कर न सो कि 시간ud is बन गए और न को जो है प्रोब जी माता जी के हम पड़ दूटर जला रहे थे रोड में उपर का स्कूटर जो है रास्पदाल के सामने किसी लीडी को टेच कर गया लीडी होगी 35-35 साल की ना सौरी माता जी जनाता धापड मारा है कि जिए माता दिखाई देती हूं इमाई यूर मदर इदानी मैंने तो आपको आदर मान दिया है रस्पेक्ट दिया है मेरा स्कूटर अब स्कूटर टच किया मुझे चोट नहीं लेगी मुझे उसका तगलीव नहीं हुई को यंग लेडी उसको माता जी कह रहे ह новin है वाडी यो माता जी शोटा four final जाए को वह हमने शास्त्रों में परभाण कि लाए शिंटर के शाला चाहए देख्ते हैं कि हम घरे खगवान की अथ उपस्तिती देखते हैं इसको रसपेक्ट नैना चाहिए तो रस्पेक्ट हम जो है उन्हें प्रभु जी आ माताजी के रूप में सम्भोधित करके प्रकट करते हैं अब जब समाज में वबस्ता हो जाएगी प्रुभपात कहते हैं कि अपने आपको तिनके से भी नीचा मानना है तिनके जिसे जमीन में पड़ा हुआ है लोग उसको रौंद के चले जाते हैं कभी उफ नहीं करता पेड़ से ज्यादा सेहन शील मानना है कि पेड़ सर्दी हो गर्मी हो परशाद हो धूप हो जैसा भी हो खड़ा रहता है पत्यां लोग तोड़ लेते हैं फल तोड़ लेते हैं फूल तोड़ लेते हैं चाल तोड़ लेते हैं तना तोड़ लेते हैं और जड़ भी तोड़ लेते हैं तब ही पेड़ किसी से कुछ चाहिए इसकी वरी होनी चाहिए तो दूसरे को मान समान देना अपने मान समान की चिंता नहीं रखनी अपने मान समान की आशा भी नहीं रखनी दूसरे को मान समान देना ऐसा व्यक्ति जो हरी का किरतन करने में समर्थ होता है किरतन ये सदा हरी तो जब वह भाव आ जाएगा वो भाव आजएगा तो प्राकर्तिक उत्पात और मन की चिंताएं और शिरीर की व्याधियां तंग नहीं करेंगे आपको शिरीर की बिमारी आ रही है प्राबलम्स है पर यू अपना हो यू अंडरस्टेंड कि आपने भगोदीदा बड़ी है भागोदम बड़ा है आपने अ प्राबलम को फूली वैटके कामनी बैटके काइब चाटके जा सकता है साट ना करके कुरूद कर देना जगड़ा लड़ाई पिस्टल चल जाती गाड़ी पार्की में पिस्टल चल जाती तो फर्स लिए है कि उस जमाने के अंदर जो प्रूपार लिख रहे हैं कि शारिरी व्याधियों से मुक्ति थी व्याधिया है ठीक है we have to tolerate we have to bear it और इसके बा होना required जो आपके करमफल के अनुसार प्रात होना है आपको मिला है जीने के लिए और आप सेटिसफाइड हो आप सेटिसफाइड हो आपको फिर किसी चीज की चीज की चिंता नहीं है आपको you are not worried about anything आप जो है बिलकुल एक दम निश्चिंत बाव से बैठे हुए हैं अब आ नहीं चाहिए तो जो कस जो चीजें जो वस्तुमें जो requirements हमारी Krishna consciousness की need हैं आवश्यक हैं उनको स्विकार करना है क्या स्विकार करना है संतोश रखना है असंतोश नहीं होना चाहिए जो आपको spouse मिला है उसमें आपको संतोश होना चाहिए yes मेरी भागे में था मुझे इसा मि जो आपको भोजन मिला है मुझे उसमें संतोश होना चाहिए yes भोजन मेरे को यही प्राप्त होना था कि मुझे मिला है मुझे संतोश है और जो आपको धन उपलब्द है जीवन यापन के लिए उससे भी संतोश होना चाहिए yes I am happy I am very happy किस से संतोश नहीं होना चाहिए I am not happy not happy with कि मेरे गूप शास्त्रों का ज्ञान और होना चाहिए और होना चाहिए मैं खुश नहीं हूँ किस से my progress in Krishna consciousness मैं कृष्भामरामरत में advancement में खुश नहीं मुझे और करने चाहिए थी मुझे और करने हूँ progress करने की मातरा और शाहिए I need more and more और तिसरी बात है वैरागे कि मुझे वैरागी बनना है वैरागी means जो कृष्भामरत में चीज़ें जरूरी हैं उनको स्विगार करना है और जो चीज़ें जरूरी नहीं हैं उन्हें reject करना है तो जब ये भाव आजाएगा मन के अंदर ये सोचने लग जाएंगे तब आपको जो है सुक के बराती होगी कोई असंतोष नहीं होगा अब कहते हैं यद्भी राजनेति कार्णों तो था शेष्टा परदेशन के लिए राजाओं में कभी-कभी युद्ध द्वा करते थे ज़िए चक्रवरती राजा होते थे अश्मेर यक की आ जाता था धोड़ा छोड़ दी आ जाता था जब वोड़े को रोग लेता था तो उसके साथ युद्ध करना पड़ता था वो हार जाता था तो चक्रवरती राजा के अंडर आ जाता था राज्य अपने राज्य में वही करेगा राज्य के लिए कोई कंपल्शन नहीं है कि आपको कैसे करना बट नौ यू अंडर्स्टैंड कि जैसे किसी दुसरे जाया के साथ युद्ध हो जाता है या अकाल पड़ जाता है या भुचाल आ जाता है या वारिश हो जाती थे जिसे कुछ पाकरतिक अबदाएं आ जाती है तो एवरीबडी कम्स अंडर दी जिसे कहते हैं जंडे के नीचे फ्लैग आफ चक्रवरती राजा एंड दें सपोर्ट इच अगर कि प्रतेग व्यक्ति को जीवन का सरोच लक्ष प्राक्त करने के लिए प्रशिक्षित किया जाता था पता है लोग छोटी-छोटी बातों को लेके जगडते नहीं थे आप वो जो चीजें असेंशियल है जीवन यापन के लिए वो मिलनी चाहिए वो मिल नहीं है राज्य के अंदर राजा की तरफ से प्रविजन हो रहा है कंबर ए और चोटी-चोटी बातों को लेके जगड़ा नहीं करना है कलेश नहीं करना है लडाई नहीं करनी है अब धीरे-धीरे कल्यूग का प्रभाव राजा तथा प्रजा दोनों के सद्गुनों में प्रविष्ट हो गया कल्यूग का प्रभाव कल्यूग का प्रभाव क्या है जब हम हागवतम बढ़ते हैं तो कल्यूग के लक्षन दिखाई देते हैं शुगदे गुसामी कह रहे हैं हे राजा कल्यों के प्रबल प्रभाव से धर्म सत्य प्रभृत्रता अक्षमा देया आयूग शारी दिक बल उस्वर शक्ति तिर्पति दिन घटते जाएंगे आप देखेंगे कि आपके कल्यों के प्रभाव के अंदर जो है चीजें दिन बदिन दिन बदिन घटती जा रहे हैं अब उसको थोड़ा सा कंट्रोल करना पड़ेगा उसके बिना घारी नहीं चलेगी और कलियों के प्रभा में क्या होता है पर पबित्रता देया तता सत्य चार चीजें हैं इनका पालन करना चाहिए तब का मतलब यह है कि आप तपस्या कर रहे हैं अपने आपको प्यूरिफाइग कर रहे हैं का पुरिफिकेशन तपस्या कब होगी जब आप इंटॉक्सिकेंट से दूर तपस्या के लेवल के आएंगे फवित्रता मतलब शुचता तब है जब आप इलिसिट से दूर रहेंगे इस तरी पुरुष से पुरुष इस तरी से इलिसिट तो कि इलिगल मेरिटल रिलेशन्शिप है उससे आप दूर रहेंगे उसके बादर दया पशुवद नहीं होगा आप किसी जानवर का वद करके उसको खाएंगे नहीं किसे कई बार मेरे मरीज कहते हैं जी उसके एक ही सवाल करता हूँ वह आदमी घर में मर जाता है तो आप टाइ है उसमें भी कून था सबी कून है वह आपको पसंद है तो सी सुड़ा चंटिस क्वाकिन माता मर यह ता-दाम्ठी मर घव I-सको सिम्षान गाट ले जा रहें उसको बार के पेड़ मेले जा रहें लहाएं पेट शी कि इन बातों को आपने ध्यान से रखना है है अब अगर हम यह चार नीमों का पालइंग का कि यहां पर जो है आती है चर्शा कि कल्यों के अंदर क्या हो रहा है कल्यों के अंदर धरम लोग पूरा है सत्ता कमुटिचारी है पवित्ता खुच जारी है ख्षमा घटी जारी आदमें किसी को माफ करने कु तयार नहीं कि ख्षमा का लेवल क्या होता है ख्षमा है दूसरे के अपरात को ख्षमा कर देना कैसे माफ करते हैं मैं बहुत पावरफुल हूँ जड़ी पावरफुल हूँ किसी ने मेरे पती अपराद कर दिया नो उसे दंड दे सकता हूँ उसे पनिश कर सकता हूँ पर मैंने पनिश नहीं गया मैंने छोड़ दे येस इसका मतलब है कि मैंने असली दिया करी असली क्षमा करी पर ए कि आप पावर्फुल होते हुए भी दूसरे को दंडित नहीं करेंगे यौर पावर्फुल बट इंस्पाइट पावर्फुल यौर नॉट पनिशिंग अपर पर संफ दन ऑफेंस टु यू वह आपके प्रतिया प्राथ कर रहा है अब दया करते हो उसके बात कह रहे हैं आयू शेगिन बन गूंपर शमर्णशकत्पी दिन पर ठी दिन घटते चले जाएंगे वगर आपसे पूछो जहूं कि आप तीन दिन का मीनों बता दो आपने क्या खाया तो हम नहीं इबता पाऊए हैं सुबह नाश्ते में क्या लिया था उसके लिया था लक्ष में क्या लिया इ साठ के बाद अगर जीता है तो समझता है मुझे बोनस मिला है ना बोनस से जी रहा हूं मुझे वायू जीने की नहीं है तो इसमें जो है कलियोग के प्रवर्वार के अंदर अब एक मात्र संपत्ति क्या है आज की डेट में जो है कलियोग के अंदर जो है व्यक्ति जो इसकी पैचान किस्से है कि कलियोग में एक मात्र संपत्ति क्या है पैसा है पैसा है और कुछ नहीं है आपका जनम उत्तम हो पैसे वाले हो तो बिना पैसे वाले के पास यह गौन है तो कोई वैलियू नहीं है कोई नहीं पूछता है कोई नहीं पूछता है कि एक वेक्ति के बाद बहुत पैसा है है तो ह्र वेक्ति पुछता है how is that how is everything? how are you? मुद्ब हाउ हाउ करता है अब वो ठिकमंगा हो गया पैसा लुड़ गया वो बात करने करा आख सेदा पुछते हूआ रियो क्यों हो गई मुद्ब पैचानने से भी इंकार कर देते हैं तो इसलिए जो है अब शास्त्र क्या कहता है भागतन क्या कहता है कि लॉब एंड न्याए न्याए मीन्स जो आपका कोट के अंदर जो डिसीजन होने है जो आप जो आपको जो आपको न्याए मिलना है वो सारा जो है आपकी पावर के हिसाब से डिसाइड होगा है कि आप में शक्ति कितनी है पैसे की पैसा है तो सब चीजें माफ हो जाती है पैसा नहीं है तो आप जटके रोगे जेल के अंदर चुटकारा नहीं पावगे फिर बताया कलियों के प्रभाव में कि पुर्ष तता इस्त्रियां केवल उपरी आकरशन के कारण एक साथ तोलता कपड़ पर निर्वाठ हो गए अब इस्त्री पुरुष में जो आकर्शन है डाट इसलेठ टूत लिम इंडाऺड इस कि अध्य्येयं ठेशल स्टा लिया ने पहसंदाई दूसरी लिंदिया नहीं पहसंदाई तीसरे के सारे लिंदिया नहीं पसंदाई चौते के सा आप कितनी बेमानी कर सकते हो बिजनस के अंदर उस से याप सफल लो याप की सफलता किस पर है बेमानी पर हम कई बार शब्र यूज करते हैं कि इमानदार वेक्ती बड़ी मुश्कल से शाम की रोटी कमा पाता है अगर आपको जो है अनाया सुपलब दो रही है मज़े के बहुत नहीं मिला लग रहा है पुर्षत उता इस्तित्यों का निरने काम शासरों की निपंता के नुसार किया जाएगा बहुत बढ़िया बात कहीं भाग उताने कि आप जो है फुरुश हैं कि इस्तरी हैं परफेक्ट हैं कि नहीं हैं आपके ग्यान पे डिपेंड नहीं कर करता है आपके मन पर डिपन्ड नहीं करता है आपके इमोशंज पर डिपेंड नहीं करता है आपके काम-शास्तु मैं इस सब चीजT sex के उपर विष्ट हो गई और ब्राहमन ज जो है ज्मी पहनने पर त coração पेना उल्टा हुआ पर मैं बड़ा मारी ब्रामवन हूं में जन्य मों धारी ब्रामवन हूं वाल नहीं साकार को जन्य घरन करने का तरीक्शा olur कर चाला पिंद बता है एक कि एपनी लाइफ भिष्झार रुप सकेःति और इसके हरुशार चलना मु bashकार कि हाथी तो बाहे प्रतिकों से सुष्चित होगा इसी अदार पर लोग एक आशन चोड़कर दूसरे आशन को स्विकार करेंगे आप ने बड़ा लंबा तिलक लगा लिया गले में भगवा कपड़े पहन लिया तो आप बड़े भारी महात्मा हो गए तिखा है आपने तिखने में है अंदर से मन के अंदर जो है सब आम ग्रोध लोग वो मतसर सब चुपा हुआ है समब है आपके अंदर जो है सुक्षम डिजार्ड भी है है और स्थूल डिजार्ड भी है आप उन से छुरगारा नहीं पा सकते हैं बट हर चीज किस पेड़ और थिपे इपंडेन करती है आपके उपर धन कितना वुप्द है पैसा कितना है उसके बाद है और जो चिकनी चुपड़ी बाते बनाने में चतुर होगा वहीं विद्वान पंडित बना जाएगा जो आपको कहते हैं स्मार्ट आदमी कौन है बिजनस के अंदर जो गंजे को कंगी बेच दे गंजा विक्ति है उसको आपने कंगी बेच दी तो यह बड़ी स्मार्ट बिजनसमेन हो और बहुत अच्छे जो है सेलर हो तो इस तरह जो है जो निपुंता है बातों की उससे ही आप खाएंगे उसी से आप बड़ा बिद्वान है वहीं आपाते बड़ी सुंदर करता है आप बजा आगया बाते सुनके है जदी किसी व्यक्ति के पास धन नहीं है अपित्र बाना जाएगा धन नहीं है विकार आदमी है अच्छो ऐसे कोई नहीं है इवार हम चर्चा करते हैं ने मंतरन आया है करीब के खर जाना है कौन जाएगा बहां बैठने की जगा होगी नहीं होगी खाने मिलेगा नहीं मिलेगा क्या गरें जाए ना जाए छोड़ पर किसी रईस के घर से ने मंतरन आया है तो आप वक्त से पहले पहुंचते हो भई वहां वहां आदमी नाराजना हो जाए और मेश्था सारी पूरी की पूरी है मजा बहुत आएगा पार्टी बहुत बढ़िया होगी मतलब गरीब आदमी को आप जो है अपित्र मान लेते ह हो यूजलेस मान लेते हो निकरिष्ट मान लेते हो और दिखावे को गुन माना जाएगा जिस मैंने मताया दिखावा मगवे कपड़े पहली है यह बगवे बटका धारन कर लिया बढ़ा हंतलक लगा लिया अवे बड़े दिखावा कर रहे हैं यह आपका कुन है और विवह मौकिक स्विर्टी के द्वारा वे बस्तित होगा है मतलब आपने एग्री कर लिया वोकली एक दूसरे के साथ कि यह सी और माई वाइप अचलो जी लिविन हो गया शादी हो गई फाइनल हो जाई है तो कोई वेक्ति अपने वो जनता के बीच आने के यूगे समझेगा तो केवल स्नान कर लिया हूँ मतलब वो उसने केवल स्नान कर लिया हूँ मतलब आज जो है आपने अपने शरीर को अलंकरित कर दिया है और यह समझते हैं आपने कि आपने में स्नान कर लिया पने में सारे मेरी पूजिशन बहुत बढ़िया हुई I'm not very well off actuality में क्या है, dumb है, dumb means दिखावा है, dckावा means, करने में कुछ, हातिे के दाथ खाने के और और दिखाने के और, खाने के लिए कुछ और है, घाने के लिए कुछ और है, अब कल्यों के अंदर तीर स्थान, को दूरास्ट जलाश है और सुंदर एको मनश्य की केश सज्जा पर अरप्सित माना जाएंगा यूटी बार जाते हैं ना बाल सेट करते हैं बाल जिसे बाल है तब पाटी में मजा आएगा जाके मेक अप कैसा तब पाटी में जाएगा और तिरस्थान में जाने की बात करते हैं तो कहते हैं मैंने बोला हूँ या पिंदावन चलोगे नहीं मैं देख आया हूँ देख आया हूँ ऐसे जैसे लाल के ला देख आया हूँ पुत्व मिनार देख आया हूँ इसे लाइस पिंदावन भी देख आया हूँ बगवान के दर्शन करने जा रहा है उसमें इंट्रेस्ट नहीं है मैं देखाया हूँ और उदर भरन जीवन का लक्ष मन जाएगा एम आफ लाइफ का रहा जाएगा पेट भर जाए पस आना मिल जाए पेट भर जाए और जो होगा दिखी जाएगी जो जतना ज्यादा घ्रीट होगा होतना रहां अपनी बात पोर जाएम चोड़ते नहीं है बार बार भी बनाव वेंatar महांहां जाए कि धर्म का अनुसरन मात्र ये की जाए अब बड़े धर्भा doma निखाई दे तो किस के लिए याश क्या है धर्म का अनुसरन करते हूझ कि यस आई फ़ॉलो थे सॅ क्या है में मंदिर जाता हुझत जी लोग सिर्बे तो मिनट के लिए पांच मिनट के लिए आए suppos तरह जो प्रिति भष्जनता से बरती जाएगी तो तो समस्त वर्णों में जो अपने को सबसे बल्वान दिखरा सबीगा राजमेतिक शक्ति प्राप्त करें इसी जमाने में जब राजा होता था उसको गड़ करने के लिए मंत्रियों की जो परशिद होती है जब ब्राह्मन हो अगर आर्थिक गाइडेंस देनी है तो बिस्नसमेन होता था अगर चलाने के लिए प्रजा के सुखदुख की चिंता करनी है तो ब्राह्मन मंत्रियों होते थे अगर उसको युद्र भूमी के अंदर जो है जाकर अपना एक्शन दिखाना है प्रोसियों से रक्षा करनी है अपने अपने सिमाओं की रक्षा करनी है उसके लिए शस्त्री होता था तो शत्री जो है उसको जूटी मिलती थी कि तुम सेना पती का पत्त हो आज की डेट में क्वालिटी क्या हुए है कि आपके पास आपका परनाश्टन धर्म के नुसार कोई वैल्यू नहीं है कि आप म क्यों नहीं हो सकता प्रॉग्रस के साथ से बने ना बने मैं उबीस ही हूं मुझे बना दो बश्रूट कास्तों मुझे बना दो इस प्राब्लम जा कमेंगे राजनेतिक शक्ति मिल लई है आपको किसी ऑफिस की पावर मिल लई है इसी बेश से मिल लई है आपकी अपनी हाथ में कितनी शक्ति है कितनी लोग आपके साथ हैं तो यहां पर जो है बहुत सारी चीजे बताई हैं उसके बाद मताया कालियो का कीड़े आपको कीड़े मिलेंगे साफ खाते मिलेंगे वीडियो से जहां पांच महीने का बच्चा वाड कराया जाता है उसको को बाइल किया जाता का सूप बनाया जाता है तो इस तरह की चीजे जो हैं बिल्कुल अना इसे एक आप इमेजिन नहीं कर सकते कि ये बातें ऐसे हो सकती है पर आज हो रही है तो हम देखते हैं कि कल्यों का जो प्रभाव है जब वो कल्यों का प्रभाव आ जाएगा तो अभी तो स्टार्ट हुआ है अभी बिगिनिंग है अभी भी देखिए हो रही है रोडड़ार हो रही है रोड़ रेज हो रहे है DOUब्न सब एंज्वयमेंट के जो है यह जो असंदोश हो रहा है वह कि हेक्वारी जुसमाज एंदब्स की वज़ा यह है कि हमारी कामनाई जो है अनलिमिटीड हो गई हम बिना पैसा के दन कमाना चाहते हैं अभी लोग कहने थे बड़ी बिरोजगारी चल लगा बहुत अच्छा लगा सुनने में किसी से पुरूसगारी बहुत है मैं एक बात बता होगा प्लमब जूंडो मिलता नहीं है प्लेवर अबलेवल लेवल लेवल लेवर भुद्वरी चल नहीं है तो कि मैं टीवी बोस्ते न्यूज देख रहा था है वुछ पच्छे साल का साथ हम तो विरोजगार हैं अच्छा क्या पढ़े लिख्यों दस्मी फेल हैं हम अच्छा तो क्या विरोजगारी मिलनी चाहिए कि कौन देगा नवकरी सरकार की जम्हेदारी देजें तुमने अपलाई किया ने अपलाई तुमने नहीं किया नहीं है दस्मी फेलो सरकारी नवकरी चाहते हो तो यह तो आज की समस्चा है यह कलियू का प्रभाव है कि सही को गलत समझना और गलत को सही समझना उल्टे को सीध उल्टा समझना कि कल्यूग का बरभार है कि जो वेक्टी योगी नहीं है वो टॉप पॉजिशन पर आ रहे है योगता नहीं है उनके पास टॉप पॉजिशन से आ रहे हैं तो कल्यूग के अंदर यह इसी बाते होंगी और ही जब अगे बढ़ेगा एक लिमिट मे आजाएका तो फिर अफकोर्स कल की वगवान अव्तार लेंगे और फिर सारी समस्याओं का हल हो जाएगे परलाया जाएगे तो यहां जो है प्रूपार लिखते हैं अन्त में किंतु शासित वता शासित के मद्द विश्वम्ता के इस यूग मैं अन्बैलिंस है अन्कंट्रॉल है समास्तिया नहीं है विश्वम्ता है तो इसमें भी ब्रूबार कहते हैं कि अध्याद में विकास इस्वच शीतना संबाव है that's what we are doing अध्यात्मी मिकास कर रहे हैं number one और बहुत्वान के पती अपने आपको conscious कर रहे हैं कि येस बहुत्वान है और हमें उनको स्विकार करना चाहिए हमें उनने accept करना चाहिए और यही हमारा मेशेश अधिकार है our special right special right क्या है कि हम independent soul है असोल होने इंडिपेंडन होने के नाते हमारा अजिकार है कि हम जो है इशो पर चेतना को प्राफ्त करें और मात असाक्षातकार के मार्क बे आगे बढ़ें क्रिश भामनामालत में हमने आगवा के बढ़ाएं जिससे समाज में व्वस्था फैले नहीं अब व्वस्था फैले नहीं व्वस्था का शामिल हो जाए व्वस्था को बनाए रखने के लिए सब का जो है एक कल्चिरल स्पृश्यूल आइडेंटिटी बननी ज़रूरी है जाब एक पर्टिकुलर कल्चर को फॉलो करें जिए हम लोग किश्मावना में आ गए हैं फॉल्चर फॉलो कर रहे हैं तो हम कोशिश करते हैं कि जिए सिर्फ रूल्स और रेगुलेशन हैं हमको थोड़ा स्टिक्ली फॉलो करें तो लाइब बड़ी असानी से बहुत बढ़िया तरीके से निकलती है कोई दिक्र नहीं आती कोई सवस्या नहीं आती आज इतना ही शेश फिर Anybody wants to ask any question? Yes प्रभू रादा चित्धरी प्रभू बताईए Yes संदीब शर्मा जी आप उचिए हाथ तीन खड़े हैं बोर कोई नहीं दा आज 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 को गुल्डेन अभी गुल्डेन है कि अभी मात 5,000 साली कल्दूग हुआ है अभी चार लाग 27,000 बाकी है तो अभी यह हालत है कि पिताब